सो कैसे अब आज से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 7.2 रहेगा और ये पार्ट वन क्वेश्चन नंबर वन से लेके फोर तक। एनसीईआरटी के क्वेश्चन रहेंगे और ये don't forget to subscribe our YouTube channel अगर ऐसा कुछ दिखे तो उस आइकन को ज़रूर प्रेस करें और थैंक यू हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। तो बिना देरी के साथ क्वेश्चन पहले को शुरू करते हैं और ये रहा आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन। दिया कुछ नहीं हुआ है बट आपको क्वेश्चन को करना है। इन एन आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या बोल रहा है? एक ट्रायंगल है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है? अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो हम बना लेते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल अच्छी सी। ये लो जी, आपके सामने एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हम लोगों ने बना दी, ठीक है? तो उसमें वो क्या बोल रहा है कि ए पॉइंट हो गया, ये बी हो गया और ये इसका पॉइंट सी हो गया, ठीक है? कह रहा है इन ट्रायंगल एबीसी गिवन क्या है आपके पास? A B is equal to A C given A B is equal to A C अगर ना भी दिया होता तो आपको पता होना चाहिए आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइडें क्या होती हैं? इक्वल होती हैं। तो ये साइडें क्या है? इसकी इक्वल। अब वो कह रहा है the bisector of angle B and angle C bisector किसका? एंगल बी और एंगल सी का बाइसेक्टर ठीक है? किसका? एंगल बी का बाइसेक्टर और एंगल सी का बाइसेक्टर ठीक है? बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है? दो इक्वल पार्ट्स ठीक है? तो थोड़ा सा दिखाते हैं आपको। कह रहा है बराबर हिस्सा bisector of angle B and angle C intersect each other at O इसका बाइसेक्टर बाइसेक्टर मतलब इसके बीच में से जो लाइन निकलेगी, ठीक है? इसके बीच में से जो लाइन निकलेगी, मान लो ये लाइन निकली, ठीक है? बाइसेक्टर ऑफ़ दिस और यहाँ से इसका बाइसेक्टर बाइसेक्टर ऑफ़ दिस ठीक है? जहाँ पे ये लाइन दोनों कट कर रही हैं बाइसेक्टर दोनों का इंटरसेक्ट ईच अदर ये एंगल इस एंगल के इक्वल है, ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल है intersect each other at O कौन से पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं? ओ पॉइंट पे। आगे क्या लिखा है? Join A to O join क्या करना है? ए को ओ के साथ। ए को ओ के साथ ज्वाइन कर दो। कर दिया हम लोगों ने। तो उसके बाद शो करना है। जो शो करना वो बाद में देखते हैं। पहले हम लोग इसको गिवन टू प्रूफ लिख लेते हैं। तो गिवन हो गया आपके पास A B is equal to A C A B is equal to A C है ना? क्योंकि ये आइसोलेस ट्रायंगल बाइसेक्टर मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल वन टू के इक्वल है और इधर थ्री फोर के इक्वल है, ठीक है? ये तो हो गया डायग्राम। और टू प्रूफ क्या करना है? टू प्रूफ O B is equal to O C O B is equal to O C दूसरी बात A O bisect angle A A O bisect angle A तो आपको ये प्रूफ करके दिखाना है A O bisect angle A मतलब ये वाला एंगल पाँच और ये छह बराबर है। तो प्रूफ क्या करना है? Angle five is equal to angle six ठीक है? एंगल फाइव किसके इक्वल है? छह के इक्वल है। समझ गए? ये आपको करके दिखाना है। समझ गए? क्वेश्चन हमने सारा डिकोड कर लिया, अब इसको शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है? ये हमारे सामने क्वेश्चन, ठीक है? तो सबसे पहली बात, आपको करना क्या प्रूफ है? प्रूफ हमें करना है O B is equal to O C तो ऐसी ट्रायंगल उठानी है जिसमें ओ बी और ओ सी एक तो वो तरीका, दूसरा तरीका क्या है? या प्रूफ ऑपोजिट 7.2 एक्सरसाइज है, इसमें जो कंसेप्ट लगेगा वो मैंने आपको पहले ही सिखाया हुआ कॉन्सेप्ट कौन कौन से लगने हैं, ठीक है? कॉन्सेप्ट आप सभी को पता है, नहीं पता तो आपको बता देते हैं कॉन्सेप्ट क्या है। जैसे मैं इसको थोड़ा सा ऐसे करके आपको इधर आपको कॉन्सेप्ट सिखा देता हूँ। कॉन्सेप्ट क्या लगेंगे अगर आपको नहीं पता, ठीक है? तो आपको ये चीज याद रखना है कि अगर मान लो आपके पास एक ट्रायंगल है, ठीक है, ए बी सी, अगर ये एंगल इस एंगल के इक्वल दिया हुआ है, गिवन क्या है, angle B is equal to angle C, ठीक है। और एक और आपके पास केस है दूसरा, एक ऐसे ट्रायंगल दिया हुआ है तो ए बी सी, अगर ये एंगल प्रॉपर्टी बता रहा हूं, ये कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है ना। तो प्रॉपर्टी जो लगेगी इसमें मान लो गिवन दिया हुआ है A B is equal to A C, इसमें क्या गिवन था, एंगल गिवन है। जब एंगल गिवन हो तो जो उसकी साइड है, इसके ऑपोजिट जो साइड होंगी वो क्या हो जाएँगी, इक्वल हो जाएँगी automatically. A B is equal to A C. वैसे ही अगर A B is equal to A C है, A B is equal to A C given है, अब ये गिवन है तो इसके ऑपोजिट एंगल्स क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। इसके ऑपोजिट एंगल क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। Angle B is equal to angle C. बस कन्वर्स ही है, अगर साइडें इक्वल दी तो एंगल ऑपोजिट वाले इक्वल, अगर एंगल इक्वल तो उसके ऑपोजिट साइड इक्वल। तो इस प्रॉपर्टी को लिखोगे, जैसे इसमें क्या है, इक्वल साइड्स आर इक्वल, इसमें लिखोगे ऑपोजिट, हमारे पास गिवन क्या है, एंगल्स इक्वल है ना, opposite sides to equal angles are equal, ये लिखेंगे। और इस केस में क्या लिखेंगे? ऑपोजिट, अब इसमें क्या दिया था, साइड्स इक्वल दिए थे ना, तो opposite angles to equal sides are equal, ये लिखेंगे। ये आपकी दो प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, जो मैंने आपको बताई, ठीक है। तो ये मान लो एक प्रॉपर्टी वन है और ये टू है। याद हुआ कि अगर एंगल इक्वल है तो उसके ऑपोजिट साइड्स इक्वल होंगी, अगर साइड्स इक्वल हैं तो उसके ऑपोजिट एंगल इक्वल होंगे। क्लियर? तो अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारे क्वेश्चन में दिया क्या है, अब हमारे पास क्या है, A B is equal to A C है, A B is equal to A C है। A B is equal to A C क्यों है? क्योंकि एक तो आप गिवन भी बोल सकते हो, अगर नहीं लिखना तो हमारे पास क्या चीज है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है ना, हमें पता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल की अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती है। तो एक तरह ये गिवन हो गया A B is equal to A C. अगर आप देखो ध्यान से ए बी और ए सी, ए बी साइड के ऑपोजिट एंगल कौन सा है, ये वाली साइड के, ये वाली जो साइड है आपके पास, ठीक है, ये वाली जो साइड है इसके ऑपोजिट एंगल कौन सा बन रहा है, ये वाला बन रहा है ना, ये, ठीक है। तो वैसे ही इस साइड के ऑपोजिट कौन सा बन रहा है, अभी ये तो पता लग गया हमें, इस साइड के ऑपोजिट हमारे पास क्या बन रहा है, जैसे अगर हम मैं ये लूं, इस साइड के ऑपोजिट ये वाला एंगल बन रहा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि angle B is equal to angle C. क्यों? Opposite angles to equal sides are equal, opposite angles to equal sides are equal, ठीक है, समझ गए मेरी बात, समझ गए? तो इसके बाद हमें क्या करना है, angle B is equal to angle C हो गया। अब एंगल बी किससे बना है, दो एंगल से बना है ना, एक ये वाले पार्ट से, एक ये वाले पार्ट से, जिसका नाम क्या है यहाँ इस केस में क्या है, एक तो वन एंगल हो गया, एक दूसरा क्या हो गया, टू हो गया। तो एंगल बी किससे बना है, वन और टू से, ठीक है। सी किससे बना है, हमें गिवन ये था ना वन इक्वल टू टू और three is equal to four, ये भी हमें गिवन था, बाइसेक्टर्स बोले थे उसने। तो थ्री किससे बना है, सी एंगल किससे बना है, थ्री और फोर से, थ्री और फोर से बना, यही बना है। हमें प्रूफ करना O B is equal to O C. क्या प्रूफ करना बेटे, ओ बी और ओ सी। अगर मैं फिगर को जूम करूंगा और आपको दिखाऊं ओ बी और ओ सी, यहाँ पे देखो ट्रायंगल के इस हिस्से को बड़ा ध्यान से देखना और जूम करता हूँ, ठीक है, यही तो टेक्नोलॉजी है, इसी का तो यूज करना। अब अगर मैं किसी तरह, किसी तरह क्या कर दूं, ये जो चीज है ओ बी है ना, ये ओ बी को किसके इक्वल करना है, ओ सी के। ओ बी ओ सी के इक्वल कब होगा, जब मेरे पास ये जो दो नंबर का एंगल है ये तीन के बराबर हो जाए, क्योंकि इसके ऑपोजिट ये हो जाएगा और इसके ऑपोजिट ये एंगल हो जाएगा, तभी होगा ना काम, ठीक है, समझ गए मेरी बात। तो मुझे किसी तरह से दो तीन के बराबर करना, वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। समझ गए। तो ये हमें किसी तरह से करना है। तो हमें अगर दो तीन के बराबर करना है, मतलब एक नहीं चाहिए ना मुझे चार चाहिए, तो ऑप्शन भी तो होगी उसकी जगह। अगर एक नहीं चाहिए तो एक की जगह ऑप्शन क्या है मेरे पास, एक की जगह मैं दो पुट कर सकता हूँ, एक की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, टू, थ्री। फोर नहीं चाहिए तो फोर की जगह ऑप्शन भी तो होगी मेरे पास थ्री। तो थ्री कितनी बार हो गया, टू टाइम्स हो गया, टू भी कितनी टाइम्स हो गया, टू टाइम्स हो गया, तो ये इसके साथ कैंसिल हो गया, तो एंगल टू किसके इक्वल आ गया, एंगल थ्री। और हमने अभी तो पढ़ा कि इसका रिवर्स भी पॉसिबल है। अब एंगल टू के ऑपोजिट साइड कौन सी बनी, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था ना ये पॉइंट, यही पढ़ा था। अब एंगल टू के ऑपोजिट साइड कौन सी है, अभी हम लोगों ने देखा था, बताओ बेटा। तो इसके ऑपोजिट टू के ऑपोजिट ये और इसके ऑपोजिट ये, यही है ना, मतलब टू के ऑपोजिट हो गई आपकी ओसी, टू के ऑपोजिट ओसी हो गई और इसके ऑपोजिट ओ बी हो गया, ठीक है। चलो फिर देखते हैं। ठीक है, तो इतना आ गया होगा समझ। तो टू के ऑपोजिट साइड कौन सी हो गई, अभी देखा हमने ओसी, और इसके ऑपोजिट साइड क्या हो गई, ओ बी। क्या लिखेंगे, ऑपोजिट एंगल्स इक्वल थे ना, opposite sides to equal एंगल्स आर इक्वल. तो पहला प्रूफ बेटे खत्म कर दिया, जिसमें मैंने क्या किया, इक्वल एंगल्स थे मेरे पास, यहाँ पे इक्वल एंगल्स किए हुए थे मैंने यहाँ पे। क्लियर है? कोई बात ना समझ आई हो, आ गई होगी बेटा समझ सारी, ठीक है। तो हमारा एक प्रूफ हमने खत्म कर दिया, एक प्रूफ हमारा खत्म हो गया। अब हमें करना है five is equal to six, ठीक है, five is equal to six. अब ध्यान से देखना, एक और चीज यहाँ पे क्या हो सकती है, फाइव इक्वल टू सिक्स करना ना, तो ऐसी दो ट्रायंगल उठानी है, ओ बी ओ सी के इक्वल हो गया, ये इसके इक्वल हो गया, हाँ हो गया खत्म। तो सेकंड प्रूफ को ध्यान से देखना, सेकंड प्रूफ को हम करते हैं इधर, ठीक है। सेकंड प्रूफ के लिए मैं जो ट्रायंगल उठाने वाला हूं बेटे, ये ऊपर वाली उठाऊंगा, ये वाली ट्रायंगल। अगर आपको मैं जूम करके दिखाऊं इसको भी, ये वाली ऊपर वाली उठाएंगे बेटा ट्रायंगल। हाँ, इसमें देखोगे आप ध्यान से, ये वाली। अब हम ये वाली ट्रायंगल्स उठाएंगे, ये दिखा ट्रायंगल आपको, एक ये ट्रायंगल उठा लेंगे और इधर से ये वाली ट्रायंगल, ठीक है। इस ट्रायंगल्स को जब हम उठाएंगे तो ये क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा हमारा, ऐसे, ठीक है। चलो फिर देखते हैं किस तरह से ये होगा। इजी है क्वेश्चन वैसे, ठीक है। पहले इसको ऊपर उठा लेते हैं हम लोग, अब इसको सॉल्व करते हैं। तो ट्रायंगल हमारे पास रहेगी ए ओ बी, ट्रायंगल है हमारे पास ए ओ बी, दूसरी कौन सी है ए ओ सी, ए ओ बी और ए ओ सी, है ना। तो देखोगे बेटा बड़ा ध्यान से, ए ओ बी और ए ओ सी में सबसे पहली बात ए ओ दोनों में क्या है, कॉमन है, ठीक है। ए ओ दोनों, ये ए ओ लाइन है यहां से लेके यहां तक की, ये दोनों में है, है ना। अगली चीज क्या है, ओ बी और ओ सी अभी हमने प्रूफ किया, ओ बी को ओ सी के इक्वल अभी प्रूफ किया है, O B is equal to O C proved.
तीसरी चीज ए बी, ये ए बी और ये ए सी, ये अभी हमारे पास गिवन ही था, A B is equal to A C given, ठीक है। तो ट्रायंगल ए ओ बी क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया, किसके, ए ओ सी के। इसमें तो ज्यादा सोचना ही नहीं है बाय कौन सी प्रॉपर्टी, सीधा ही है, साइड लिया साइड लिया साइड लिया, तो बाय साइड साइड साइड। हमें क्या प्रूफ करना था, पांच छह के इक्वल है, ठीक है। हमें क्या प्रूफ करना था, five is equal to six. अगर आप ध्यान से देखोगे ये रहा आपके पास पांच एंगल, पांच इधर है छह इधर है। अगर मैं इसको खत्म करके दिखाऊं आपको, ठीक है, तो इधर हमारे पास क्या था, पांच एंगल, और इधर क्या था, छह, और ये वही ट्रायंगल में आता है, तो five is equal to six क्या हो जाएगा, C P C T by C P C T. Clear? Hope आप सभी को समझ आया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इसकी ओवरऑल व्यू है ये, इसको हम लोगों ने सॉल्व किया पूरा, ठीक है। पहले पार्ट को किया हम लोगों ने इधर, फर्स्ट पार्ट को सॉल्व किया हम लोगों ने इधर, ठीक है, सेकंड पार्ट को किया हम लोगों ने इधर। मैंने अपनी तरफ से पूरी जूम करके टेक्नोलॉजी का यूज करके समझाने की पूरी कोशिश की, होप आप सभी को समझ आया होगा। अब करते हैं हम लोग अपना सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। ये रहा आपके सामने सेकंड फिगर दी हुई है, सी फिगर 7.30 फिगर दी हुई है, ठीक है। कह रहा है कि AD is perpendicular bisector of this, ठीक है। सबसे पहले हम लोग ट्रायंगल बनाते हैं, क्यों नहीं बन रही, चल क्यों नहीं रहा, इसको क्या होगा साइड में, चलो फिर ऐसे ही बनाते हैं हम लोग, नहीं बन रहा। अगर कह रहा ट्रायंगल एबीसी है, बना दिया हम लोगों ने ए बी सी ट्रायंगल, ठीक है, ए बी और C. A D is perpendicular bisector. अब देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है, जब भी कोई लाइन यहां से आए ऐसे परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वर्ड का मतलब क्या होता है यार, ये इतना थोड़ा खराब बन गया फिगर, फिगर तो फिर से बनाते हैं हम लोग।
ये थोड़ा सा अच्छा बना है, ठीक है, देखना ध्यान से। अब उसके बाद है हमारे पास A, A point, B point, C point. कह रहा है AD is perpendicular bisector. Perpendicular bisector का मतलब क्या होता है कि अगर यहाँ से एक लाइन लगाई जाए नीचे तक लेके जाए, परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्टर भी है, मतलब ये वाला एंगल 1 और 2 गिवन क्या है, एंगल 1 2 90 डिग्री ईच। अगली चीज क्या है कि ये वाली साइड इस साइड के इक्वल है, तो B D is equal to C D. Clear? तो एक चीज हमें ये चीज गिवन है, ठीक है। Show that triangle ABC is isosceles triangle. To proof क्या करना है कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, A B is equal to A C. ना भी दिया होता तो हमें यही करना होता कि कोई भी दो साइडें इक्वल करनी होती, इसी को आइसोसेलेस ट्रायंगल बोलते हैं। क्लियर? अब हमने डिकोड कर लिया क्वेश्चन को अपने, अब इसको करते हैं हम लोग सॉल्व, ठीक है। देखो फिर प्रूफ, तो प्रूफ में हम लोग क्या लिखेंगे, दो ट्रायंगल्स उठाते हैं, ठीक है। एक ट्रायंगल है आपके पास ए बी डी, दूसरी ट्रायंगल हमारे पास क्या है, ए बी डी कौन सी ट्रायंगल है बेटा, ये वाली है आपकी, ठीक है ना, ये। और दूसरी कौन सी ट्रायंगल है, ये वाली, ठीक है। ट्रायंगल ए बी डी और दूसरी क्या है, ए C D, A C D, A B D और ए सी डी। दोनों में एक चीज क्या है, सेम है, वो क्या है, ये लाइन दोनों में क्या है, कॉमन है, A D A D common, 1 और 2 90 डिग्री। तीसरी चीज B D is equal to C D, easy question, B D is equal to C D, ये सारा क्या है आपको गिवन, तो इससे इजी क्या आएगा, कुछ नहीं आ सकता। तो ट्रायंगल ए बी डी क्या हो गया बेटा, कॉन्ग्रुएंट हो गया, किसके, ए सी डी के, बाय कौन सी प्रॉपर्टी आप बताओ। हमने क्या लिया है, ये साइड ली है। अगर आप इसकी बात करो, अगर मैं इसको और जूम करके दिखाऊं, एक एक को, है ना, एक पार्ट हम देखते हैं, है ना, यहां से हमने क्या लिया, एक साइड लिया ये वाला, एक साइड ये वाला ए से लेके डी तक ये वाली चीज साइड, उसके बाद हमने क्या लिया, एक एंगल लिया, ये एंगल, फिर उसके बाद बी डी साइड, ये वाली साइड, तो क्या हो गया, ये साइड, फिर ये बीच में एंगल, फिर यहाँ पे हमने साइड, और ये ऐसे है ना, तो बाय साइड एंगल साइड हो गया, क्लियर। तो by side angle side, clear. और उसके बाद अगर एक बार हो गया हमारा प्रूफ तो हम ये लिख सकते हैं कि A B is equal to A C, वही पुराना डायलॉग, बाय कौन सी property, C P C T. ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड, क्लियर है सभी को। ये तो था आपका सेकंड क्वेश्चन। अब करते हैं हम लोग अपना तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा नंबर क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, question number third. Third question में आपके पास क्या है, वो क्या बोल रहा है कि ABC is an isosceles triangle. क्या है आपके पास कि एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है। एबीसी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल, यहाँ पे बनाए फिगर इस बार ऐसे बनाते हैं, लो बना दिया हम लोगों ने ट्रायंगल। इसमें ए ए बी और ये पॉइंट हो गया सी। कह रहा है in which altitude B and C F are drawn to equal sides A C and A B. Given क्या है आपको, गिवन क्या है हमारे पास, यहाँ पे लिखें, फिर यहाँ पे लिखते हैं गिवन, ठीक है। A B is equal to A C, drawn to equal side AC and AB respectively, show that these altitudes are equal. क्या प्रूफ करना है कि ये जो altitudes हैं ये इक्वल हैं। अरे एक लाइन यहां से altitude BE और इधर से altitude CF। कह रहा है ये जो ये altitudes हैं, to proof B is equal to CF, हमने डिकोड कर दिया, बस ये अब इसकी खैर नहीं। ये हो गया हमारा क्वेश्चन तैयार। ये गिवन है, ये टू प्रूफ है, ठीक है, समझ गए। ये हो गया टू प्रूफ। फिर देखो प्रूफ, इस केस में कौन कौन सी ट्रायंगल उठाई जाएंगी। अब ध्यान से देखना मैं कौन सी ट्रायंगल उठाऊंगा, ठीक है। मैं इसको ऐसे उठाता हूँ, एक ट्रायंगल ये है, दिखी होगी आपको ये वाली, ठीक है। अब दूसरी ट्रायंगल बनाते हैं हम लोग। दूसरी ट्रायंगल के लिए कलर चूज कर लेते हैं, ये वाला। दूसरी है ये, ठीक है। ये तो होगी आपकी दोनों ट्रायंगल्स। अब बस हम प्रूफ कर देंगे। दो ट्रायंगल उठा लेते हैं, ए बी ई, दूसरी कौन सी ट्रायंगल है, A C F. A B E और ए सी एफ, दोनों में एक चीज क्या सेम है, ये एंगल। एंगल ये दोनों में क्या है, कॉमन। दूसरी चीज angle E is equal to angle F क्या हो गया, 90 डिग्री। एंगल ई और एंगल एफ क्या हो गया, 90 डिग्री, ठीक है। अब इसके बाद angle E is equal to angle F 90 degree अगर हो जाता है हमारे पास, तो हम क्या कर सकते हैं, दो रीजन हो गए हमारे पास, तीसरे रीजन की कमी है, और तीसरा रीजन है आपके पास गिवन ही दिया हुआ, A B is equal to A C, A B is equal to A C, ये क्या है, गिवन है, बस काम खत्म। तो triangle A B E congruent to triangle A C F by कौन सी प्रॉपर्टी, सवाल तो यही है, बाय कौन सी प्रॉपर्टी। अब एक ट्रायंगल को उठाते हैं हम लोग, जैसे मैं इस केस में ये वाली ट्रायंगल को बाहर निकालता हूं, अगर कैसी दिखेगी, ये रही है ना, ए बी ई, ऐसे ऐसे है ये, ए इधर है और उसके बाद बी इधर है और ई इधर है। अगर इस ट्रायंगल की बात की जाए तो हमने लिया क्या है इस ट्रायंगल में, एंगल ए, पहली बात क्या लिया हम लोगों ने, एंगल ए, ये चीज है ना, ठीक है, ये वाली पहले वाले की ये चीज लिया है, ठीक है, ये एंगल ए लिया है। दूसरी चीज हमने एंगल ई लिया है, ई लिया ये वाला है ना, और ये ए बी साइड लिया है, A B side, A B side है ना ये, तो ये रही। तो हमारे दो एंगल, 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 और ये दो एंगल के बाहर वाली साइड साइड है, तो बाय क्या हो गया, एंगल, एंगल, साइड। ऐसे मत लिख देना, कई के बच्चे ऐसे सोच रहे होंगे साइड एंगल एंगल, ये तो बेटा प्रॉपर्टी नहीं होती, या तो क्लॉकवाइज घुमाओ या तो एंटी क्लॉकवाइज, पर ये तो हमारे पास प्रॉपर्टी नहीं होती अगर हम इस डायरेक्शन में चले। पर अगर इस डायरेक्शन में चले, ये ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे ऐसे, तो हम ये बोल सकते हैं कि एंगल एंगल साइड प्रॉपर्टी है। क्लियर है सभी को?
ठीक है, समझ गए मेरी बात? तो बाय एंगल एंगल साइड, और टू प्रूफ क्या करना था, B is equal to C F, तो B is equal to C F क्या हो गया, C P C T by C P C T. Easy question, ठीक है। सेम ऐसे ही क्वेश्चन नेक्स्ट है आपके पास, ठीक है, ये रहा सेम सेम डिटो क्वेश्चन, ऐसा ही सेम। तो हम लोग करेंगे फिर से एक बार ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। हमने ट्रायंगल ड्रॉ किया, वही वैसी ए बी ई, इसमें और उसमें क्वेश्चन में ये फर्क था, इसमें जो चीज गिवन है वो चीज उसमें प्रूफ करना था। रिवर्स है क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, ये रिवर्स है। कह रहा है कि ABC is a triangle in which altitude B and C F, B E and C F side A C and A B are equal. इस बार क्या दिया हुआ है आपको कि ये जो है बी ई और सी एफ आल्टीट्यूड्स इक्वल दिए हुए हैं। इस बार क्या दिया हुआ है, बी ई गिवन क्या है, ये यहाँ पे गलत पॉइंट लगा दिया मैं, ए बी सी यहाँ पे ऐसे करके ई और यहाँ पे एफ, ठीक है, ये आल्टीट्यूड्स इक्वल है। कह रहा है गिवन क्या है, B E is equal to C F, ठीक है। ये टू प्रूफ करना, नहीं भी करना होता तो अगर यही अकेला दिया होता ना तो इसका मतलब ये होके ही उसने जाना है, ये जो प्रूफ है ये इसके थ्रू ही होके जाना बेटा। ये अगर हमें ये प्रूफ करना है ना तो वो पहले यही करोगे तो ही होगा, अगर ना भी दिया होता तो। To proof B A B is equal to A C, A B is equal to A C लिखता हूं मैं, सेकंड प्रूफ ही लिखता हूं, ठीक है। क्यों, मान लो ये चीज ना दिया होता, मान लो ये चीज ना दिया होता तो भी हम लोग कैसे निकालते हैं, ठीक है। To proof A B is equal to A C, तो हम लोग क्या करते हैं, अब मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनना कि जैसे ये ट्रायंगल है हमारे पास, तो मुझे ऐसी दो ट्रायंगल उठाने जिसमें ए बी और ए सी आता हो, ए बी आता हो और ए सी आता हो, ऐसी दो ट्रायंगल। तो मैं क्या लूंगा, ए बी ई, कौन सी ट्रायंगल होगी, ए बी ई, ऐसे होगी ये ट्रायंगल, दिखा, ए बी ई हो जाती। और दूसरी ट्रायंगल कौन सी हो जाती, ए ए से लेके फिर सी, फिर ये ऐसे करके ये वाली ए सी एफ, कौन सी ट्रायंगल हो जाती है? ए सी एफ। दोनों में एक चीज कॉमन है, वही एंगल ए दोनों में क्या है? कॉमन है। सेम क्वेश्चन है बेटा, वैसी same as it is same proof. पहला प्रूफ हो गया। एंगल ई और एंगल एफ क्या हो गया? 90 डिग्री है हमारे पास। अगली लाइन क्या है? B is equal to C F क्या है? गिवन है हमारे पास। B is equal to C F, B is equal to C F, ये क्या है हमारे पास? गिवन है। ठीक है, अगर B is equal to C F हमारे पास गिवन है तो हमारे पास तीन के तीन रीजन हो गए, तो triangle A B E congruent हो गया किसके? ए सी एफ के। बाय कौन सी प्रॉपर्टी, यही तो बताना है, बाय कौन सी प्रॉपर्टी। अब ध्यान से देखना एक चीज, बाय कौन सी प्रॉपर्टी में फिर वैसी एक ट्रायंगल उठा लेते हैं बाहर की तरफ, जैसे मैं ये वाली ट्रायंगल उठाता हूं, ठीक है। तो अगर इसको बाहर निकाले तो ये कुछ ऐसी दिखेगी, ऐसे ऐसे ऐसे, ए बी और ये पॉइंट हो गया ई, और ये इसमें क्या है 90 डिग्री। तो हमने लिया क्या क्या है, एंगल ए ये वाला एंगल, ये चीज लिया, एंगल ई ये वाला, B E, B E side ये वाली। तो अब दो एंगल के बाहर वाली साइड है साइड, तो ये क्या हो जाता है बाय एंगल एंगल साइड। बेटे क्या हो जाएगा बाय एंगल एंगल साइड। तो हम ये लिख सकते हैं कि A B is equal to A C क्या हो जाएगा C P C T, A B is equal to A C उसी में आता है, तो बाय सी पी सी टी खत्म हो गया। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला था कि आप एक चीज मत देखना अभी, यही बोला था कि जैसे इसमें, तो इसमें उसने क्या बोला था कि आपको क्या प्रूफ करना है। अब ये देखो यहां से यही था ना ए बी ई और ए सी एफ, देखो A B E A C F, मतलब वो ऑटोमेटिकली ही बन जाएगा। क्लियर है सभी को, समझ गए? अब फिर हो गए आज की क्लास के चार के चार क्वेश्चन, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। एक चीज देख लो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, शुभ रात्रि, शब खैर, जय हिंद।